Hi everyone, cook with my ingredients में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, वो है Veg-Afghani Momos की रेसिपी। बेहद टेम्पटिंग से ये मोमोज़ आप घर पे बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। ये क्रीमी वेज मोमोज़ कैसे बनेंगे, इसके लिए हमें सबसे पहले एक डो तैयार करना है। इसके लिए मैंने लिया है वन एंड हाफ कप मैदा और इसमें डाल देंगे हम हाफ टी स्पून नमक और डाल देंगे इसमें पानी। डालकर हमें एक इसका स्टिफ डो तैयार करना है। तो बहुत ज़्यादा टाइट और बहुत ज़्यादा ढीला डो नहीं होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप एक जैसे रोटी का आटा लगाते हैं, इस तरह का एक डो आप तैयार कर लीजिए। देखिए इस तरह से ये डो हमारा तैयार है। अब इसमें हम ऑयल थोड़ा सा डाल के इसे एक बार और नीट कर लेंगे और इसे ढक कर रख देंगे। ऑयल डालने से सूखेगा नहीं मैदा। अब एक पैन लेंगे, उसमें मैंने डाला है बटर और डाल देंगे इसके साथ ही ग्रीन चिली, चॉप की हुई ग्रीन चिली है। ये मैंने डाला है जिंजर गार्लिक का पेस्ट, आप चाहें तो चॉप करके डाल सकते हैं। अब इसमें डाल रही हूँ मैं प्याज, शिमला मिर्च और डाल दीजिए इसमें गाजर। सब्जियाँ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी सब्जियाँ आपके पास अवेलेबल हो। आज मैं पनीर के मोमोज़ बना रही हूँ तो मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर। ये मैंने लिया है टोफू, जो सोयाबीन का पनीर होता है। आप दूध का पनीर भी ले सकते हैं। और इसके साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें नमक, काली मिर्च का पाउडर और ये डाल दीजिए सोया सॉस। और इसे हल्का सा सौते कीजिएगा, इसे बहुत ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है क्योंकि मोमोज़ बहुत जूसी होते हैं अंदर से। और बेस्ट मोमोज़ की यही पहचान होती है कि अंदर से बहुत जूसी होते हैं। अब ग्रीन कोरिएंडर डालकर आप इसे ठंडा करने के लिए रख दीजिए। अब देखिए मैंने ये जो डो बनाया था, इसे एक बार और नीट कर लेते हैं। अब इसकी छोटी छोटी सी बॉल्स बना लीजिए आप इक्वल साइज़ की। इतने डो में हमारी पंद्रह, दस से पंद्रह बॉल्स बन जाएँगी। अब एक फ्लैट सरफेस पर आप थोड़ा सा मैदा डस्ट कीजिए और इसकी पूड़ी के आकार की एक रोटी बेल लीजिए और बहुत थिन लेयर रखिएगा इसकी, क्योंकि मोमोज़ की लेयर बहुत थिन होती है। अब इसमें हम डाल देंगे स्टफिंग जो हमने तैयार की थी। अब इसे एक साइड से फोल्ड करते जाइए और देखिए बंद करते जाइए। इस तरह से इसमें पानी या कोई भी हमें घोल नहीं लगाना है, इसे आप ऐसे ही सील कर दीजिए। देखिए इस तरह से एक्चुअल जो मोमोज़ की शेप होती है, मैं एक आपको और करके दिखाती हूँ। एक साइड से आप फोल्ड करते जाइए और एक साइड से आप इसे हाफ सर्कल जिस तरह से फोल्ड कर लीजिए। इस तरह से सारे मोमोज आप तैयार कर लीजिए। अब मैंने लो टू मीडियम ये ऑयल गरम किया था, इसमें अब हमें मोमोज़ फ्राई करने हैं। तो एक बार में जितने आए उतने डाल दीजिए और बहुत ज़्यादा इसे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। इसकी लेयर बहुत थिन है तो ये बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे, फ्राई हो जाएंगे ये। अब देखिए हमारे मोमोज़ ऑलमोस्ट फ्राई हो गए हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी के सारे मोमोज़ भी इसी तरह तल लेंगे। अब इसकी हम एक सॉस बनाएंगे। इसके लिए मैंने लिया है बटर। एक पैन में डालिए बटर और उसके साथ डाल दीजिए ग्रीन चिली और ये मैंने डाला है फ्रेश क्रीम। क्रीम की जगह पे आप मलाई भी ले सकते हैं। आधा कप मैंने क्रीम ली है और डाल दीजिए नमक, ब्लैक पेपर पाउडर। आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं और ज़्यादा इस स्पाइसी बनाने के लिए। और ये डाला है मैंने पेरी पेरी मसाला। अगर आपके पास पेरी पेरी मसाला ना हो तो आप गरम मसाला डाल सकते हैं, ऑरेगैनो डाल सकते हैं। और ये मैंने डाल दिया है एक कप दूध और साथ में डाल दीजिए ग्रीन कोरिएंडर, फ्रेश धनिया, हरा धनिया जो होता है। और इसको थिक कंसिस्टेंसी तक हमें पकाना है। और इसके बाद हम इसे मोमोज़ को इसमें डालकर इसे अच्छे से कोट कर लेंगे सारे मोमोज़ को इस सॉस में। और देखिए यमी आपके मोमोज़ तैयार हैं। Thanks for watching.